तो किया ये probability topic के अंदर आगे बढ़ते हैं और कुछ और रहे के questions करते हैं तो सबसे पहले यहां पर हम कर रहे है probability without replacement questions यहां पर क्या होता है कि हमें एक container दिया होता है उसमें कुछ balls दी होती है उन balls को हमें pick करना होता है और हमें balls को replace नहीं करना होता ठीक है और उसके बाद कुछ events होते हैं उनकी हमने probability निकालनी होती है तो यहां पर जो हमें given question है उसमें हमें 21 balls दी होई हैं यह container के अंदर जिसमें आपकी 12 green balls है और 9 आपकी blue balls है ठीक है 2 balls को हमने pick करना है तो सबसे पहली probability हमसे कही गई है जो की निकालने को दी हुई है वह है उसमें कहा है कि both balls are blue that means पहली ball भी आपकी blue निकले और second ball भी आपकी blue निकले and without replacement ठीक है तो सबसे पहली जो ball निकलने की probability है blue वो कितनी होगी 9 by 21 because total balls आपकी 21 और 9 आपकी blue balls थी second time जब आप blue ball निकालोगे तो because एक ball आपकी blue कम हो जाएगी that means number of balls कितनी रह जाएगी 8 रह जाएगी और total number of balls कितनी रह जाएगी 20 रह जाएगी so this will be the answer पहली वाले पार्ट के लिए तो हमें total यहाँ पे कितना है बल गया हम लिख लेते हैं cases हो सकते हैं कि इसमें कहांगे कि पहली पहली ब्लू हो दूसरी green हो ठीक है और या पहली green हो दूसरी blue हो दोनों ही हो सकते हैं दोनों इसके अंदर आएंगे that means हम यहाँ पे कह सकते हैं कुछ इस तरह सुखता कि पहली blue हो दूसरी green हो और पहली आपकी green निकली हो या दूसरी आपकी blue हो तो यह दोलों cases आपके satisfy करते हैं इस event को तो इसके according अर अगर देखोगे तो पहली blue निकलने की probability किती हो गई 9 by 21 और दूसरी green निकलने की probability किती हो गई 12 by 20 because एक ball आपकी कम हो चुके थी because हमें एक ball यहाँ पे पहले निकाल चुके थे plus पहली green निकलने की probability कितनी थी 12 by 21 और second बार आपकी blue निकलने की probability किती हो गई 9 by 20 तो इस तरह से हमारी second probability निकली यह वाली जो कि हमें यहाँ पे इसका answer मिलता है अगर अपसॉल करोगे 18 by 35 ठीक है आईए इस question को थोड़ा और extend करते हैं यहाँ पे हमसे कहा गया कि one more ball is picked ठीक ह 2 balls के साथ अब हम 3 ball को निकाल रहे हैं तो सबसे पहले part में कहा गया कि all balls are green तीनों की तीनों बाल्स आपकी जो हम निकाल रहे हैं वो green निकले उनकी probability क्या होगी without replacement तो बड़ा ही simple सा है जो पहला वाला part था उसको हमने just extend करना है हमें यहाँ पे कितने 12 ग्रीन बाल्स थी देक इसको अगर आप solve करोगा आपको मिलेगा 22 by 133 ठीक है तो यह हमारी probability निकली पहले वाले part के लिए कि all balls all three balls are green in color ठीक है second part में हमसे कहा गया कि at least one ball is blue in color जब हमसे कहा गया at least one ball that means मैं यहाँ पे कह सकता हूँ one minus वो सारी possibilities जो कि आपकी green की हो ठीक है तो उपर हमने यह निकाला ता सारी कितने निकली थी green की 22 by 133 तो simply मैं यहाँ से इसको use कर सकता हूँ one minus 22 upon 133 तो हमें इसका answer यहाँ पे मिलता है triple one upon 133 this will be the answer to this part so इस तरह से हमारी probabilities निकलती है without replacement के questions में आईए अब replacements के साथ यही questions करते हैं करते हैं